Hello guys, welcome to Piyush PCS और आज हम लोग देख रहे हैं इतिहासकालीन प्रमुख तथ्य। आज का विषय है हंटर आयोग और उसकी रिपोर्ट। चलिए देखते हैं। देश में jaliyawalabagh के हत्याकांड को लेकर जो उग्र प्रदर्शन आदि हुए, उससे विवश होकर ब्रिटिश सरकार द्वारा 1 अक्टूबर 1919 को हंटर आयोग का गठन किया गया था। लॉर्ड हंटर को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। आठ सदस्यों वाले इस आयोग में पाँच अंग्रेज Lord Hunter, justice sir George Racking, W F Rice major general sir George Barrow एवं सर थॉमस स्मिथ। इसके अलावा तीन भारतीय सदस्य सर चिमन सीतलवाड़, साहबजादा सुल्तान अहमद एवं जगत नारायण थे। इस आयोग ने मार्च 1920 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसमें उसने jaliyawalabagh के संपूर्ण प्रकरण पर लीपापोती करने का प्रयास किया। इस रिपोर्ट की प्रमुख बातें इस प्रकार है। पंजाब के गवर्नर को निर्दोष घोषित किया गया। जनरल डायर ने कर्तव्य को गलत समझते हुए जरूरत से अधिक बल प्रयोग किया, पर जो कुछ किया निष्ठा से किया। डायर को इस अपराध के लिए नौकरी से हटाने का दंड दिया गया। जनरल डायर के घृणित कृत्य के बावजूद ब्रिटिश सरकार ने उसकी सेवाओं के लिए उसे मान की तलवार की उपाधि प्रदान की। ब्रिटिश अखबारों ने उसे ब्रिटिश साम्राज्य का रक्षक एवं हाउस ऑफ लॉर्ड्स से उसे ब्रिटिश साम्राज्य का शेर भी कहा। उधम सिंह ने jaliyawalabagh हत्याकांड के जनरल ओ डायर की 13 मार्च 1940 को लंदन के रॉयल सेंट्रल एशियन सोसाइटी के कार्यक्रम में हत्या कर दी। इन्हें वहीं पेंटनविले जेल में 31 जुलाई 1940 को फांसी की सजा दी गई। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। कैसा लगा आप लोग को जरूर बताएँ। जय हिंद, जय भारत।